हाँ तो प्यारे बच्चों, इस वीडियो में मैं आपके लिए लेकर के आ गया है social science का मोस्ट इंपॉर्टेंट Question और टोटल इस वीडियो में हम आपको 80 मोस्ट इंपॉर्टेंट Question बताने वाले हैं, ठीक है। तो आइए एक एक क्वेश्चन देखते हैं और कंसेप्ट के साथ क्लियर करते हैं। और प्यारे बच्चों, मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चन जो होता है ना एग्जाम में क्या होता है, थोड़ा सा घुमा करके पूछ दिया करता है, लेकिन आपको घबराना नहीं है। अब आपको क्या करना है, माइंड को स्थिर करके उसे देखना है। अगर आपको कन्फर्म याद होगा तो आप आसानी से बता सकते हैं। तो प्यारे बच्चों, यहाँ पे पहला प्रश्न क्या कहता है कि सुखाड़ का कारण है। यहाँ पे कहता है कि सुखाड़ का कारण क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बाबू। यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, आपको बताना है। तो प्यारे बच्चों, सुखाड़ का कारण जो है ना वो मिट्टी की नमी का अभाव, यानी जब मिट्टी में नमी की कमी हो जाती है तो सुखाड़ आ जाता है, ठीक है। मतलब मिट्टी में समझो कि गीलापन अगर खत्म हो जाता है तो फिर क्या होता है, सुखाड़ आ जाता है, ठीक है। वही हम बात करते हैं दूसरा। दूसरा कहता है कि बाढ़ का प्रमुख कारण है। बाढ़ का यानी बाढ़ का प्रमुख कारण क्या है, बाढ़ कैसे आता है, इसके बारे में आपको बताना है। जल की अधिकता, ये भी करेक्ट बात है कि जल अधिक होने के बाद भी क्या होता है, बाढ़ आ जाता है। नदी तल पर मलबों मलबों का निक्षेपण है ना, ये भी करेक्ट बात है। वर्षा की अधिकता, ये भी करेक्ट बात है। इस, इसका मतलब ये तीनों हो जाएगा करेक्ट आंसर, है ना। तो ये करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। वही हम बात करते हैं यहाँ पे तीन की। तीन कहता है कि भारत में सबसे बड़ा लौह अयस्क उत्पादक उत्पादन राज्य है, ठीक है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, तो ओडिशा है, ठीक है। क्या है बाबू, ओडिशा। अब हम बात करते हैं अगला प्रश्न की। अब लेते हैं यहाँ पे चौथा। चौथा क्या कहता है कि अमृत बाजार पत्रिका के संपादक कौन थे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो प्यारे बच्चों, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, ठीक है, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू मोतीलाल घोष, ठीक है। आइए बच्चों, अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं। तो यहाँ पे हम लेते हैं क्या, पांचवा प्रश्न। पांचवा कहता है कि दिसंबर, क्या दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस में किस नदी के तट पर नेहरू जी द्वारा तिरंगा फहराया गया, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो पांच का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, रावी नदी, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक छः। छः कहता है कि गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, है ना, गिर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, गिरी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, तो छः का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू गुजरात। वहीं हम बात करते हैं सात। सात कहता है कि बांध को, है ना, बांध को आधुनिक भारत का मंदिर किसने कहा है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंडित नेहरू। वहीं हम बात करते हैं प्रश्न क्रमांक आठ की। तो प्रश्न क्रमांक आठ कहता है कि भारत कब कब सबसे छोटा रेलवे क्षेत्र कौन है? भारत कब नहीं, भारत का होना चाहिए, भारत का सबसे छोटा रेलवे क्षेत्र कौन है, ऐसा होना चाहिए। टाइपिंग में ये गलती किया है, ठीक है। तो आठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? उत्तरी पूर्वी railway, option D correct answer हो जाएगा, ठीक है। आइए अब हम क्या करते हैं बाबू, नौमा लेते हैं। नौमा कहता है कि भारत में एक रुपये का नोट कौन जारी करता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो नौ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो वित्त विभाग, ठीक है। तो यहाँ पे अब देखिए दसवां प्रश्न क्या कहता है। दसवां प्रश्न कहता है कि कृषि उत्पादों की गुणवत्ता सुनिश्चित करने का मान्यता प्राप्त चिन्ह है क्या है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो दस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका होगा एक मार्क, ठीक है। तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर। वही हम बात करते हैं ग्यारह। देखिए इस प्रकार से क्या होगा, एक प्रकार का आपका टेस्ट हो जाएगा, ठीक है। निम्न में से कौन लोकतंत्र का प्राण है, निम्न में से कौन लोकतंत्र का प्राण है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो ग्यारह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो ग्यारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर है ना, राजनीतिक दल। आ, वही हम बात करते हैं बारह की। तो बारह कहता है कि किसने कहा लोकतंत्र जनता का, जनता के लिए, जनता तथा जनता के द्वारा शासन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अब्राहम लिंकन, ठीक है, यानी ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। आ, वही हम बात करते हैं तेरह की। तेरह कहता है कि भारत में कौन शासन प्रणाली है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो तेरह का करेक्ट आंसर क्या होगा बाबू? संसदीय व्यवस्था, ठीक है। ओके, एक मिनट। अब बात करते हैं यहाँ पे प्रश्न क्रमांक चौदह की। तो चौदह क्या कहता है यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो प्रश्न क्रमांक चौदह कहता है कि लोकतंत्र की सफलता की चुनौती है, आपसे ये पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो प्यारे बच्चों चौदह का करेक्ट आंसर हो जाएगा इनमें से सभी, है ना, इनमें से सभी करेक्ट आंसर है। वही हम बात करते हैं यहाँ पे प्रश्न क्रमांक पंद्रह की। पंद्रह कहता है कि सुनामी प्रभावित क्षेत्र में मकानों का निर्माण कहाँ करना चाहिए, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। यानी जहाँ सुनामी आता है उस क्षेत्र में कहाँ मकानों का निर्माण करना चाहिए, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो पंद्रह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो सागर तट से दूर करना चाहिए, बिल्कुल दूर करना चाहिए, है ना। यहाँ पे सोलह कहता है कि विकसित देशों की ए वाई में वृद्धि के लिए किस पद का प्रयोग होता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो सोलह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? आर्थिक वृद्धि का, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं सत्रह। सत्रह कहता है कि भारत के सकल घरेलू उत्पाद में किस क्षेत्र का, किस क्षेत्र को योगदान अद, क्या है, सर्वाधिक है, सर्वाधिक होना चाहिए बाबू, है ना, ये टाइपिंग में गलती किया है, ठीक है, सर्वाधिक है ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो सत्रह का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो सत्रह का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है ना, औद्योगिक क्षेत्र। वहीं हम बात करते हैं अठारह की, तो अठारह कहता है कि जॉल्वेराइन संबंधित था, है ना, किससे संबंधित है ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो प्यारे बच्चों अठारह का करेक्ट आंसर हो जाएगा व्यापारियों से, ठीक है, यानी व्यापारियों का था एक संगठन, ऐसा आप कह सकते हैं। उन्नीस कहता है कि जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था, है ना, जर्मन राइन राज्य का निर्माण किसने किया था ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? तो बाबू नेपोलियन बोनापार्ट हो जाएगा। ओके, अब वहीं हम बात करते हैं बीस। बीस कहता है कि समता पार्टी का विलय किस राजनीतिक दल में है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो बीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो जनता दल यूनाइटेड में। आ, वहीं हम बात करते हैं इक्कीस के। इक्कीस कहता है छिपी बेरोजगारी पाई जाती है, छिपी बेरोजगारी पाई जाती है ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इक्कीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? तो देखो बाबू यहाँ पे हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर कि कृषि क्षेत्र, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं बाईस की। और यहाँ पे बाईस कहता है कि स्थानीय शासन राज्य के नीति निदेशक, है ना, सिद्धांतों के किस अनुच्छेद में है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो अनुच्छेद चालीस हो जाएगा, ठीक है। आइए अगला क्वेश्चन ले लेते हैं। अगला क्वेश्चन कहता है कि ग्राम कचहरी में मुकदमों सुलझाए जाते हैं, है ना, ग्राम कचहरी में जो मुकदमा होता है उसको सुलझाए जाते हैं आ, किसके द्वारा? तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दीवानी माले से या फौजदारी माले से, तो ये दोनों हो जाएगा, ठीक है, ये दोनों यानी सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, तो तेईस का सी हो जाएगा। अब बात करते हैं चौबीस की। चौबीस कहता है कि निम्न में से कौन जीवाश्म ईंधन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो चौबीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, इनमें से सभी हो जाएगा, कोयला, पेट्रोलियम, है ना, प्राकृतिक गैस, ये सभी हो जाएगा इसका आंसर। ओके, अब यहाँ पे देखेंगे प्रश्न क्रमांक पच्चीस। पच्चीस कहता है कि भारत के प्रथम परमाणु विद्युत गृह कहाँ है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तारापुर में हो जाएगा, ठीक है। वही हम बात करते हैं छब्बीस। छब्बीस कहता है कि मणिकरण, क्या कहता है कि मणिकरण भूतापीय ऊर्जा संयंत्र किस राज्य में है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हिमाचल प्रदेश, ठीक है। तो छब्बीस का सी करेक्ट आंसर हो जाएगा। वही हम बात करते हैं सत्ताईस। सत्ताईस कहता है कि सिंदरी किसी उद्योग के लिए जाना जाता है, सिंदरी किस उद्योग के लिए जाना जाता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो सत्ताईस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उर्वरक उद्योग के लिए, ठीक है। वही हम बात करते हैं अट्ठाईस की। अट्ठाईस कहता है कि एशिया में सबसे पुराना रेलवे वर्कशॉप कौन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। यहाँ पे चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में से बताने इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बाबू? तो करेक्ट आंसर सी है, जमालपुर रेलवे वर्कशॉप, ठीक है। वही हम बात करते हैं उनतीस की, तो उनतीस ले लेते हैं। यहाँ पे उनतीस क्या कहता है कि सिलिकॉन शहर के नाम से कौन प्रसिद्ध है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। ये टाइपिंग में ना लगता है ये धुक्का मार के आया था शायद, है ना, इसलिए टाइपिंग सब मिस्टेक किया हुआ है। तो सिलिकॉन शहर के नाम से कौन प्रसिद्ध है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो उनतीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो बेंगलुरु हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं तीस की, तो तीस ले लेते हैं। तीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? तो बाबू तीस कहता है कि मंदार पहाड़ी किस जिले में है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है बाबू, तो वो बांका में है, ठीक है। अब हम बात करते हैं इकतीस की। इकतीस कहता है कि सासाराम नगर का विकास हुआ था, सासाराम नगर का विकास हुआ था, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इकतीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो ये हो जाएगा मध्य युग में, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं रॉबर्ट ओवन कहाँ का निवासी था, रॉबर्ट ओवन कहाँ का निवासी था, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रिटेन का। वही हम बात करते हैं तैंतीस। तैंतीस कहता है कि बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो तैंतीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो लेनिन ने, ठीक है। वही हम बात करते हैं चौंतीस का। चौंतीस का कंबोडिया की राजधानी कहाँ है, कंबोडिया की राजधानी कहाँ है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो क्या है, क्या हो जाएगा? नोमपेन हो जाएगा, ठीक है। ओके, आइए अगला प्रश्न लेते हैं। वहीं हम बात करते हैं यहाँ पैंतीस की। तो पैंतीस कहता है किस कानून के विरोध में जलियांवाला बाग में सभा का आयोजन हुआ था, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो पैंतीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? रॉलेट एक्ट, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं छत्तीस की। तो छत्तीस क्या कहता है कि किनके अनुरोध पर महात्मा गांधी चंपारण आए थे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो छत्तीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो छत्तीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा राजकुमार शुक्ल के अनुरोध पे। वहीं हम बात करते हैं सैंतीस। सैंतीस कहता है कि वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किस किसान आंदोलन के दौरान दी गई थी, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू बारदोली दौरान, ठीक है। तो ऑप्शन हो जाएगा बाबू ए हो जाएगा, ठीक है। वही हम बात करते हैं अड़तीस की। तो अड़तीस क्या कहता है बाबू? अड़तीस कहता है कि फ्लाइंग शटल का आविष्कार किसने किया था, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो फ्लाइंग शटल का आविष्कार किसने किया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ऑप्शन सी जॉन के ने, ठीक है। वही हम बात करते हैं उनचालीस की, ठीक है। तो उनचालीस कहता है कि भारत में पहली जूट मिल कहाँ स्थापित की गई थी, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है बाबू। तो कलकत्ता में हो जाएगा करेक्ट आंसर। वही हम बात करते हैं चालीस। चालीस कहता है कि भारत का कौन सा आर्थिक क्षेत्र सबसे बड़ा है, भारत का कौन सा आर्थिक क्षेत्र सबसे बड़ा है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो चालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, है ना, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू तृतीयक, ठीक है।
वहीं हम बात करते हैं इकतालीस की। इकतालीस कहता है कि बॉक्साइट सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। बॉक्साइट सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, ऐसा पूछा जा रहा है, तो कौन होगा इसका, ठीक है, बॉक्साइट के लिए ओडिशा होगा, झारखंड होगा, जो भी है आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, ओडिशा, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं बयालीस की, तो बयालीस कहता है कि भारतीय जनता पार्टी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, तो आपको बताना है। तो बयालीस का करेक्ट आंसर क्या होगा, अटल बिहारी वाजपेयी थे, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं तैंतालीस। तैंतालीस कहता है कि बिहार में छात्र आंदोलन का नेतृत्व किसने किया, बिहार में छात्र आंदोलन का नेतृत्व किसने किया, तो तैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ऐसे आपसे पूछा जाए तो जयप्रकाश नारायण ने, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा। वहीं हम बात करते हैं चौवालीस की। चौवालीस कहता है कि निम्न में से कौन कृषि आधारित नहीं है, ठीक है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो चौवालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, सीमेंट उद्योग, ठीक है। अब बात करते हैं पैंतालीस की, तो पैंतालीस कहता है कि निम्न में से कौन राष्ट्रीय दल नहीं है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो पैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। आ, तो प्यारे बच्चों इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा मेरे ख्याल से, हाँ, लोक जनशक्ति पार्टी, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। छियालीस की बात करते हैं तो बोली बोलीविया में जनसंघर्ष का मुख्य कारण है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, तो जल की निजीकरण, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर। वहीं हम बात करते हैं सैंतालीस। सैंतालीस क्या कहता है, कृषि तथा ग्रामीण विकास के लिए पुनर्वृत्ति करने वाली शीर्ष संस्था कौन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो सैंतालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, नाबार्ड, ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर है। अड़तालीस क्या कहता है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के समय भारत के वायरस कौन थे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, यानी भारत में वायरस कौन थे ऐसा पूछा जा रहा है। तो अड़तालीस का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, लॉर्ड इरविन थे, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पे उनचास। उनचास कहता है काउंट काबूर को विक्टर इमैनुअल ने किस पद पर नियुक्त किया, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो उनचास का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, तो उनचास का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ऑप्शन डी प्रधानमंत्री, ठीक है। वही हम बात करते हैं पचास। पचास कहता है कि भारत में सबसे बड़ा मानव निर्मित जलाशय है, है ना, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो पचास का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, है ना, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा गोविंद बल्लभ भाई बल्लभ पंत सागर, ठीक है, गो, गोविंद बल्लभ पंत सागर हो जाएगा, ठीक है। इक्यावन क्या कहता है कि सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित देश है। आइए देख लेते हैं जो सर्वाधिक बाढ़ प्रभावित देश कौन है, ये आपसे पूछा जा रहा है बाबू। तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, बांग्लादेश हो जाएगा, ठीक है। वहीं हम बात करते हैं बावन की। बावन कहता है क्या बाबू, बावन कहता है कि यहाँ पे एक मिनट, हाँ, तो बावन कहता है कि मानचित्र में नीले रंग द्वारा किस भाग को दिखाया जाता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो बावन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। तो प्यारे बच्चों बावन का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा ना वो हो जाएगा जल, ठीक है।
तिरपन क्या कहता है कि पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है? पंजाब में भूमि निम्नीकरण का मुख्य कारण क्या है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो तिरपन का करेक्ट आंसर क्या होगा बाबू, यहाँ आपको बताना है। तो तिरपन का हो जाएगा ऑप्शन डी, अधिक सिंचाई, ठीक है, तिरपन का डी हो जाएगा। ओके, अब बात करते हैं अगला प्रश्न की, ठीक है। तो यहाँ पे प्यारे बच्चों अगला प्रश्न यानी चौवन, चौवन क्या कहता है, अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है, है ना। तो प्यारे बच्चों कंबोडिया में है। अंकोर वाट का मंदिर कहाँ है बाबू? तो कंबोडिया में है, ठीक है। चौवन का हो जाएगा ऑप्शन डी। अब हम क्या करते हैं बाबू, पचपन लेते हैं। तो पचपन कहता है कि मनरेगा शुरू हुई थी, मनरेगा शुरू हुई थी, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, किस राज्य से शुरू हुई थी बाबू? तो पचपन का करेक्ट आंसर जो हो जाएगा आंध्र प्रदेश से मनरेगा शुरू हुई थी। अब बात करते हैं छप्पन की, तो छप्पन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। तो छप्पन कहता है कि ब्रांटलैंड आयोग संबंधित है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो छप्पन का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ऑप्शन डी, सतत विकास से। ओके, आइए बच्चों अगला प्रश्न ले लेते हैं संतावन। संतावन कहता है कि प्रथम राष्ट्रीय मानव विकास रिपोर्ट किस प्रधानमंत्री के कार्यालय में जारी है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो संतावन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो संतावन का हो जाएगा ऑप्शन सी, अटल बिहारी वाजपेयी। वही हम बात करते हैं यहाँ पे अंठावन की। अंठावन कहता है कि नीति आयोग का गठन हुआ था, नीति आयोग का गठन हुआ था, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो अंठावन का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो ऑप्शन ए करेक्ट आंसर हो जाएगा, जनवरी 2015। ओके, अब बात करते हैं उनसठ। उनसठ कहता है कि ग्रामीण बैंक के संस्थापक कौन थे, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो उनसठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपको बताना है। तो उनसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू प्रोमो यूनुस था, ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट आंसर है। अब बात करते हैं साठ की। साठ कहता है कि मुद्रण कला का आविष्कार कहाँ हुआ था, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो साठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बच्चों? तो देखो बच्चों इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चीन, ठीक है। वही हम बात करते हैं इकसठ की। इकसठ कहता है कि विश्व की प्रथम पेपर मिल की स्थापना हुई थी, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो इकसठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे? तो इकसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू जर्मनी में। वही हम बात करते हैं बासठ की, है ना। तो बासठ देख लेते हैं, बासठ क्या कहता है। बासठ कहता है कि पंचानवे यानी नाइन्टी फाइव थीमिस किसने लिखी, नाइन्टी फाइव थीमिस किसने लिखी, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो प्यारे बच्चों इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर होगा मार्टिन लूथर ने, ठीक है। अब बात करते हैं तिरसठ की। तिरसठ कहता है कि ऑल इंडिया रेडियो का नाम बदलकर आकाशवाणी कब किया गया, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो तिरसठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? तो ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ सत्तावन।
वही हम बात करते हैं चौंसठ, एल्युमिनियम किस खनिज से संबंधित है, यानी एल्यूमिनियम होना चाहिए, एल्यूमिनियम किस खनिज से संबंधित है ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो चौंसठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी बॉक्साइट से। वही हम बात करते हैं पैंसठ की, नंदा देवी राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है ना। तो पैंसठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, उत्तराखंड हो जाएगा, उत्तराखंड ऑप्शन बी। वही हम बात करते हैं छियासठ की, है ना। तो छियासठ क्या कहता है कि सहकारिता साख सीमित कानून कब पारित हुआ, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो छियासठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, छियासठ का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी 1904। ओके, अब बात करते हैं सड़सठ। सड़सठ कहता है कि भारत की वित्तीय राजधानी किस नगर को कहा जाता है, भारत की वित्तीय राजधानी किस नगर को कहा जाता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो सड़सठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, है ना। तो देखो बाबू यहाँ पे इसका हो जाएगा मुंबई, ठीक है। अब बात करते हैं अड़सठ, भारत के सकल घरेलू उत्पादन में किस क्षेत्र को सर्वाधिक योगदान है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो अड़सठ का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, ऑप्शन सी सेवा क्षेत्र, ठीक है। वही हम बात करते हैं उनहत्तर के, उनहत्तर का था उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू हुआ, उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम लागू हुआ ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो उनहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, हो जाएगा 1986 में, ठीक है। अब बात करते हैं सत्तर। सत्तर कहता है कि बिहार कब शोक, यानी बिहार कब शोक किस नदी को कहा जाता है, ये गलत है टाइपिंग में, बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है ऐसा होना चाहिए, ठीक है। तो बिहार का शोक किस नदी को कहा जाता है बाबू, कोसी नदी को कहा जाता है, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। इकहत्तर क्या कहता है, इकहत्तर कहता है कि महासागर की तली पर होने वाला कंपन का संबंध है, ऐसा पूछा जा रहा है। तो इकहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, option C correct answer tsunami से। वहीं हम बात करते हैं बहत्तर की। बहत्तर कहता है कि बिहार में अति जल दोहन से किस तत्वों का संकेंद्रण बढ़ा है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो बहत्तर का करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, आर्सेनिक का, ठीक है। अब बात करते हैं तिहत्तर का। तिहत्तर कहता है कि चिपको आंदोलन के प्रवर्तक कौन है, है ना, चिपको आंदोलन के प्रवर्तक कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू सुंदरलाल बहुगुणा, ठीक है। वही हम बात करते हैं चौहत्तर की। चौहत्तर कहता है कि निम्न में से कौन अनवीकरणीय संसाधन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो चौहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू, ऑप्शन बी जीवाश्म ईंधन। वही हम बात करते हैं पचहत्तर की। पचहत्तर कहता है कि भारत में प्रथम जल विद्युत संयंत्र की स्थापना कहाँ हुई थी, है ना।
तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दार्जिलिंग में, ठीक है। अब बात करते हैं छिहत्तर। छिहत्तर कहता है कि बिहार का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला जिला कौन है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो छिहत्तर का करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा बाबू? इसका हो जाएगा ऑप्शन सी, ठीक है। अब बात करते हैं सतहत्तर। सतहत्तर कहता है कि भारत में मुख्यतः किस प्रकार का कोयला पाया जाता है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो सतहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा बाबू ऑप्शन बी पीट मीनस, ठीक है, बिटुमिनस। अब बात करते हैं यहाँ पे अठहत्तर। अठहत्तर कहता है कि भारत में सर्वाधिक वर्षा किस स्थान पर होती है, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है, है ना। तो मेघों का राजा मेघालय, इसमें तो नहीं दिया हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, इस चार ऑप्शन में से आपको बताना है, है ना। तो अठहत्तर का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मौसनियम, ठीक है। अब देखते हैं उनासी। उनासी क्या कहता है हमको देख लेते हैं। उनासी कहता है मोपाल विद्रोह कहाँ हुआ था, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है उनासी में। तो उनासी का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी केरल। अब बात करते हैं अस्सी। अस्सी कहता है कि भारत में पहली जूट मिल कहाँ स्थापित हुई थी, ऐसा आपसे पूछा जा रहा है। तो अस्सी का हो जाएगा बाबू option B correct answer. I hope कि सारे के सारे क्वेश्चन समझ गए होंगे। और वीडियो पसंद आया तो लाइक करना एंड शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों।